आज मैं आपके लिए इंस्टेंट मूंग की दाल का हलवा बनाने की रेसिपी लाई हूँ, जिसमें ना तो दाल भिगोने की झंझट है, ना ही मावा डालने की ज़रूरत, और टेस्ट एकदम बाजार की जैसा। हेलो एवरीवन, मैं अर्चना divinedelicious में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हलवा बनाने के लिए मैं एक कप मूंग की धुली हुई दाल ले रही हूँ। दाल को सबसे पहले हम पानी डाल के अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि दाल के अंदर काफ़ी सारा पाउडर होता है और ये पाउडर निकालना बहुत ही ज़रूरी है। पानी डाल के दाल को तब तक अच्छे से धोएंगे जिससे सारा पाउडर निकल जाए और पानी एकदम ट्रांसपेरेंट आ जाए। अब चलनी के अंदर डाल के मैंने सारा पानी इसमें निकाल दिया है। अब किसी प्लेट में या कपड़े पे डाल के दाल को हम सूखने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे किसी पंखे के नीचे सुखा लीजिए या चाहें तो इसे धूप में भी रख सकते हैं। दो तीन घंटे बाद दाल जब अच्छे से सूख जाएगी तो मिक्सर जार के अंदर डाल के दाल को हम पीस लेंगे। लेकिन पीसते समय ध्यान रखिएगा कि इसको थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। मतलब अगर हम हाथ से छू के देखें तो थोड़ा सा दाना हाथ के अंदर आना चाहिए, बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है। एक कढ़ाई के अंदर वन फोर्थ कप देसी घी ऐड करेंगे। इसके अंदर ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून सूजी। सूजी डालकर हम इसे थोड़ी देर सेकेंगे। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ आधा कप पिसा हुआ दाल का मिक्सचर। मैंने यहाँ पर जितना मिक्सचर पीसा था उसका आधा ही इसमें ऐड किया है। जब भी हलवा खाना हो तो उसी समय आप दाल को सेक के गर्मा गर्म बना सकते हैं। अब इसे लगातार हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। घी आप देख ही रहे होंगे, इतना ज़रूर होना चाहिए कि दाल को हमें हिलाने में कोई भी दिक्कत ना आए। आप चाहें तो एक साथ पूरा हलवा बना के भी इसे फ्रिज में रख सकते हैं। दस से पंद्रह दिन तक ये हलवा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। दाल को सेकते हुए मुझे पाँच सात मिनट हो गए हैं और आप देख रहे होंगे दाल ने जो है घी रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। कलर भी इसका धीरे धीरे चेंज हो गया है। अब इसी समय मैं थोड़ी सी पिस्ता की कतरन और बादाम की कतरन इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। आप जो भी ड्राई फ्रूट इसके अंदर डालना चाहें वो इसी समय डाल सकते हैं। दाल के साथ साथ सिकते सिकते ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। बस अब इसका कलर अच्छे से चेंज हो गया है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ एक कप दूध। तो दूध थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। दूध डालने से ही एक तरह से मावे का काम करेगा और हम बिना मावे के सिर्फ दूध डाल के इसको बनाएंगे तो टेस्ट बिल्कुल बाजार के जैसा आएगा। आप चाहें तो इसके अंदर दूध थोड़ा सा और भी ऐड कर सकते हैं। हलवे का कलर थोड़ा चेंज हो गया है, लेकिन घबराइए मत, जब ये थोड़ा सा दूध सूख जाएगा तो ऑटोमेटिकली जैसा हलवे का कलर होता है वही आ जाएगा।
अगर आप बिल्कुल बाज़ार के जैसा येलो कलर चाहते हैं तो थोड़ा सा फूड कलर या थोड़ा सा केसर भी आप दूध में भिगोकर इसके अंदर डाल सकते हैं। अब आधा कप शुगर इसके अंदर ऐड कर देंगे और शुगर डालने के बाद इसे लगातार चलाएंगे जिससे जो शुगर है इसके अंदर अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। चार पाँच मिनट में शक्कर अच्छे से घुल गई है। घी भी इसने रिलीज़ कर दिया है। एक चम्मच घी मैं इसके अंदर और ऐड कर रही हूँ। बाज़ार वाले दाल के हलवे में तो काफ़ी सारा घी होता है। अब आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर सकते हैं। वैसे मैंने इसे सिर्फ चार बड़े चम्मच घी डाल के बनाया है। हलवा एकदम रेडी है, तो अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। थोड़ी देर रखने पर ये हलवा एकदम गाढ़ा हो जाता है। अब आप देख रहे होंगे बिल्कुल बाज़ार के जैसा हलवा लग रहा है और खाने में भी एकदम सुपर डिलीशियस है। रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अपने एक्सपीरियंस मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। गार्निशिंग के लिए मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट और ऐड कर रही हूँ। वैसे ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप ना डालना चाहें तो हलवा वैसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है। लीजिए, हमारा इंस्टेंट दाल का हलवा बनके तैयार है। इसके लिए दाल भिगोने की भी झंझट नहीं है। आप पहले से ही दाल को पीस कर और भून कर फ्रिज में दस से पंद्रह दिन तक रख सकते हैं और जब भी मन करे तो गर्मा गर्म हलवा बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए।
बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि दाल को आप लो मीडियम फ्लेम पर भूनकर दस से पंद्रह दिन तक फ्रिज में आराम से रख सकते हैं। और जब भी आपको हलवा खाना हो इंस्टेंट थोड़ा सा भून लीजिए और उसमें दूध और चीनी मिक्स कर दीजिए। लीजिए, हमारा इंस्टेंट हलवा तैयार है। तो फिर मिलते हैं जल्दी ही एक और नई हेल्दी रेसिपी के साथ।